हेलो गाइज, मैं हूं पप्पू और गाइज यहां पर आप देख पा रहे हैं निम्नलिखित संख्याओं का hcf ज्ञात करने के लिए यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथ्म का प्रयोग कीजिए। तो यहाँ पर जो भी सवालें आपको दिख रहे हैं इन सभी सवालों को मैं नहीं आप हल कीजिएगा, वो भी कुछ ही सेकंडों में। तो भाई साहब इन तीनों को hcf ज्ञात करने के लिए चलिए छोटा सा उदाहरण के माध्यम से सीखते हैं। तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा चार और अठारह। अब आप ही बताइए ये दोनों में से छोटा सबसे कौन है और बड़ा सबसे कौन है? तो बड़ा हमारा अठारह है। तो अब हम क्या करेंगे कि बड़ा जो है उसको पहले लिख लेंगे। तो बड़ा हमारा अठारह है और जो छोटा है उससे हम भाग लगा देंगे। तो चार है यहाँ पर छोटा है तो अब यहाँ पर चार कर देंगे। अब चार से भाग लगाएंगे अठारह में तो ये कटता है या नहीं, तो चार चौका हो जाएगा सोलह और यहाँ पर बच जाएगा दो। अब चार से हम भाग लगाएंगे तो ये पूरा पूरा नहीं कटा और शेष कितना आ गया दो। अब इसमें तो भाग लगेगा नहीं क्योंकि शेषफल क्या हो गया, चार से छोटा हो गया, यानी जिससे भाग लगा रहे हैं उसे छोटा है। तो अब हम क्या करेंगे कि अगर चार से नहीं कटा तो अब हम चार को ही काटेंगे। जी हाँ, अब चार को यहाँ पर लिख देंगे। तो चार को यहाँ पर इस तरह से लिखिए और हड़ाक से काटिए। तो अब यहाँ पर दो दूना के हो जाएगा चार, तो यहाँ पर ये आसानी से कट चुका है। तो यहाँ पर ये जो दो हो गया ना, यही हमारा हो जाएगा hcf। तो चार और अठारह का यूक्लिड विभाजन hcf कितना हो जाएगा, hcf हमारा हो जाएगा दो, जिससे पूरा पूरा आसानी से कट जाएगा वही हमारा hcf हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर दो से पूरा पूरा कट गया, इसलिए दो हमारा क्या हो गया hcf। तो इस तरह से यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथ्म का प्रयोग करते हुए आप बना सकते हैं। तो ये छोटा सा एग्जाम्पल आ गया होगा। और चलिए इन तीनों प्रश्नों में से एक प्रश्न को हम हल करते हैं, इसके बाद आपको और खुद ही खुद बना लेना है। ओके, तो यहाँ पर ये दोनों में से सबसे छोटा कौन है और बड़ा कौन है, तो बड़ा हमारा 225 है, तो लिखेंगे सबसे पहले 225। इसके बाद छोटा कौन है, तो 135, तो 135 को यहाँ पर लिख देंगे। ओके, यहाँ पर एक एक चीज़ को ध्यान से आप सुनिए। अब भाग लगाएंगे तो ये इस तरह से लगाते हैं, एक बार में लगाते हैं पहले नंबर, तो 135, पाँच से पाँच गया बच गया हमारा ज़ीरो, और बारह में से तीन गया बच गया हमारा नौ, खत्म। तो 135 से ये जो है 225 नहीं कटा। अब नहीं कटा तो हम 135 को ही काटेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर देख सकते हैं 135 से 90 छोटा भी है, इसलिए और भाग लगेगा भी नहीं, इसलिए 135 को अब 90 से हम काटेंगे। तो इस तरह से लिखिए और 135 को यहाँ लिखिए, तो 135 यहाँ पर लिख दीजिए। और इसके बाद यहाँ पर 90 से भाग लगाइए, तो 90 से भाग लगाते हैं तो एक बार में लगेगा, तो एक बार में लगा दिए 90। अब इस तरह से हम कर दिए।
तो यहाँ पर जीरो पाँच हो जाएगा, ठीक है। अब तेरह में से नौ गया तो बच गया यहाँ पर चार, खत्म, खत्म नहीं हो गया। अब यहाँ पर बच गया पैंतालीस, शेष बच गया कितना पैंतालीस। अब पैंतालीस ये जो एक सौ नब्बे से एक सौ पैंतीस भी पूरा पूरा नहीं कटा, तो अब हम क्या करेंगे, पैंतालीस से काटेंगे ये नब्बे को, क्योंकि नब्बे तो नहीं कट पाया, इसलिए अब नब्बे को ही हम काटेंगे, ठीक है। तो नब्बे को यहाँ पर लिख दीजिए। अब नब्बे यहाँ पर आ गया तो अब आसानी से इसे काटिए। पैंतालीस दूना के कितना हो जाएगा नब्बे, तो पैंतालीस दूना का यहाँ पर हो जाएगा नब्बे, खत्म, ओके। तो यहाँ पर पूरा पूरा कट गया, तो पूरा पूरा किससे कट गया, जिससे पूरा पूरा कट जाएगा वही हमारा hcf हो जाएगा। तो यहाँ पर पैंतालीस से पूरा पूरा कट गया, तो यहाँ पर पहला सवाल का जो आंसर हो जाएगा hcf जो हो जाएगा हमारा पैंतालीस हो जाएगा, तो hcf बराबर पैंतालीस, ठीक है। तो यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथ्म का प्रयोग करते हुए इस तरह से आप बना सकते हैं, ठीक है। तो आशा करता हूं कि मैं जो भी बताया हूं वो आपको आ गया होगा। और पहला सवाल हमने बनाया है, दूसरा, तीसरा और आप और भी एग्जाम्पल लेकर के बनाने का प्रयास कीजिएगा। I hope ये वीडियो आपको यूजफुल लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो एक प्यारा सा लाइक कर दीजिए। मिलते हैं अगले दिन एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।